So hi guys, this is Bixi और कैसे हो आप लोग? सो गाइस, आज की वीडियो होने वाली है पूरी Jiggle के ऊपर डेडिकेटेड। मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा Jiggle होता क्या है, कितनी टाइप्स के Jiggle होते हैं और किस सिचुएशन आपको कौन सा Jiggle यूज़ करना है। But first of all I want to clear you that jiggle आपका अच्छा होने से आपका क्लोज रेंज पूरा इंप्रूव नहीं हो जाएगा। आपको Jiggle के साथ साथ आपके Aim पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है। लाइक like अगर आपका Jiggle अच्छा है ना बट आपका Aim अच्छा नहीं है तो आप क्लोज रेंज में पिटोगे, बहुत गंदा पिटोगे। तो इस वीडियो में ना मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपना Aim कैसे इंप्रूव कर सकते हो Jiggle के साथ साथ। सो गाइस, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। So let's start the video. So guys, basically आज हम बात करने वाले हैं तीन तरह के Jiggle के बारे में। पहला हो गया हमारा फास्ट Jiggle, सेकंड हो गया लॉन्ग Jiggle एंड थर्ड हो गया Jiggle प्लस कवर। एंड जो गाइस लास्ट वाला है ना, इसको बिल्कुल मिस मत करना क्योंकि ये बड़े बड़े competitive players like Jonathan, Scout, Snacks सब लोग यूज़ करते हैं, तो इसको बिल्कुल भी मिस मत करना। मैं आपको इसके drills बताने वाला हूँ आज, ठीक है। आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाली इसकी ड्रिल, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सो, पहले फर्स्ट वाले की बात करते हैं। सो गाइस, फर्स्ट आ जाता है हमारा फास्ट Jiggle. एंड जो फास्ट Jiggle होता है ना, ये ज़ीरो टू एट मीटर की रेंज की फाइट्स में बहुत ज़्यादा डेडली होता है, ठीक है। मतलब अगर आप इसे ज़ीरो टू एट मीटर की रेंज में यूज़ कर रहे हो ना, तो एनिमी के लिए बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है आपको ट्रेस करना। अब आपको ये किस तरह से करना है आप हैंड कैम में देख सकते हो। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं कि आपको इसकी Practice कैसे करनी है। सो गाइस, ये सामने टेबल है ना, आपको इसके एंड के अंदर ही रह के Jiggle देना है, ठीक है, इसके एंड के बाहर नहीं आना, ठीक है। और आपको इस तरह से Jiggle देते रहना है। इससे क्या होगा ना कि आपकी मसल मेमोरी में बैठ जाएगा कि आपको कितनी रेंज देनी है Jiggle को। और इसकी Practice आप रोज़ दो मिनट या दो से तीन मिनट कर सकते हो, मैक्सिमम तीन मिनट है, उससे ज़्यादा मत करना। और गाइस, फास्ट Jiggle में ना कई सारे लोग क्या गलती करते हैं कि वो लोग कुछ इस तरह का Jiggle देंगे, वो ध्यान देंगे कि हाँ भाई Jiggle ठीक हो रहा है या गलत, बट वो Aim देखते ही नहीं है, उनका Aim इधर उधर कहीं भी जा रहा होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना होता, आपको अपना Aim Jiggle के साथ मूव करना होता है, लाइक this. और ये ड्रिल जो है ना गाइज, ये पोल पे आपको फायर करना होता है इस ड्रिल में। और ये ड्रिल आपका hipfire बढ़ाने के लिए भी बहुत अच्छी है। आप अपना hipfire अच्छा कर सकते हो उस ड्रिल से। आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको Jiggle देना है और ट्राई करना है कि आपकी सारी बुलेट्स इस पोल को हिट करें। And this is the best drill for me to improve your hip fire. So guys, अब बात करते हैं हम लॉन्ग Jiggle की। So long jiggle eight to twenty metres की रेंज में बेस्ट होता है। एंड इसकी आपको Practice कैसे करनी है, तो हमने फास्ट Jiggle में हमने एक टेबल को कवर किया था, इस बार हम दोनों टेबल्स को कवर करेंगे। लाइक like आपको लेफ़्ट टू राइट जाना है, पूरा दोनों टेबल्स को कवर करना है। आपको ऐसा नहीं करना कि आधा कवर किया, पूरा कवर करना है। और जब आप इसको पूरा करोगे, दो तीन मिनट तक करोगे ना रोज़, तो आपकी मसल मेमोरी में ये चीज़ बैठ जाएगी। और गाइस, काफ़ी सारे लोग ये गलती करते हैं कि उनका Aim उनके Jiggle के साथ मूव करता है, उनको सही से Aim सिंक करना नहीं आता अपनी Jiggle के साथ। तो Aim को सही से Jiggle के साथ सिंक करना आना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको कुछ इस तरह से Practice करनी है। जब आप अपनी जॉयस्टिक को राइट की तरफ ले जाओगे देन फ़ोन को लेफ्ट से ऊपर उठाना है, एंड जब लेफ्ट की तरफ ले जाओगे जॉयस्टिक को तो फ़ोन को हल्का सा राइट की तरफ से ऊपर उठाना है। एंड गाइस इस तरह से आपका hipfire भी बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। सो गाइस अब हमारी लास्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट आ जाती है Jiggle प्लस कवर। अब ये समझाने के लिए ना गाइस आपको सबसे पहले मैं एक क्लिप दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ पे अगर आपने नोटिस किया हो तो यहाँ पे सामने दो बंदे पुश कर रहे होते हैं एंड मेरे पास छोटा सा कवर होता है एंड मैं पूरा बाहर जाके Jiggle देने की जगह मैं बस हल्का सा बाहर जाता हूँ, एक दो गोली शूट करता हूँ, देन दोबारा बाहर आता हूँ। एंड ये चीज़ कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स भी यूज़ करते हैं, लाइक jonathan वगैरह। अगर आप उनका भी गेम नोटिस करो तो वो भी कभी भी पूरा कवर के बाहर नहीं जाते, वो भी हल्का सा कवर के बाहर जाके फायर करते हैं। सो गाइस पूरा Jiggle आपको सिर्फ तभी करना होता है जब आपके पास बिल्कुल भी कवर नहीं होता है एंड पूरी ओपन टू ओपन फाइट होती है। सो गाइस आपको इस चीज़ को Practice कैसे करना है, उसके लिए आपको इस जगह पे आना है एंड आपको बाहर जाना है, फिर फायर करते हुए वापस आना है। आपको फायर करते हुए बाहर नहीं आना, इस चीज़ को ध्यान रखना, नहीं तो आपका जो मूवमेंट है वो बहुत स्लो हो जाएगा और एनिमी आपको ईजिली मार देगा। पहले आपको बाहर जाना है, फायर करते हुए अंदर आना है, बाहर जाना है, फायर करते हुए अंदर आना है। और ये चीज़ आपको रोज़ पाँच मिनट Practice करनी है। एंड गाइज अगर आप बिगनर हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसको थोड़ा धीरे करो, आपको ज़्यादा फास्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एंड आपको बस अपने Aim पे फोकस करने की ज़रूरत है कि आपका Aim सामने टारगेट्स पे लग रहा है। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। आप मुझे कमेंट करके बता देना कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को करना सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।